Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी, ले आई हूं आप लोगों के लिए एक और बहुत ही काम आने वाला वीडियो। आज की वीडियो है period panties के ऊपर और इसके बारे में मेरे पास काफ़ी सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप इसके रिव्यू के बारे में बात कीजिए, इसके बारे में बात कीजिए, ये कैसी है, कैसे वर्क करती है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। और हाँ, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, मैंने इस प्रोडक्ट को खुद से रिसर्च करके परचेज़ किया और देन उसके बारे में मैं आपको रिव्यू दूंगी। कई बार मैं अपने वीडियोस में स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट आपको दिखाती हूँ और मैं मेंशन भी कर देती हूँ वीडियो में कि एक पेड पार्टनरशिप वाला प्रोडक्ट है, पेड पार्टनरशिप का वीडियो है, जिससे कि आपको पता भी चल जाए। लेकिन कई बार पेड पार्टनरशिप से भी आपकी हेल्प हो जाती है। हो सकता है उस प्रोडक्ट को आप वाकई में सर्च कर रहे हो, उसका रिव्यू देखना चाह रहे हो, तो वो आपको पता चल जाता है। तो पेड पार्टनरशिप भी कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन मेरा फ़र्ज़ बनता है आपको बताना कि वीडियो में दिखाया गया प्रोडक्ट पेड पार्टनरशिप के अंदर मैं बता रही हूँ आपको या फिर खुद से उसका रिव्यू दे रही हूँ। तो आज का जो प्रोडक्ट है वो एक्चुअली मैंने अमेज़ॉन पे पहले थोड़ी सी उस पर रिसर्च करी। अमेज़ॉन पे सर्च करने पर मेरे सामने काफ़ी सारे प्रोडक्ट आ गए और मुझे ये भी पता चला कि मार्केट में दो तरह की period Panty अवेलेबल हैं। पहला है वन टाइम यूज़ के लिए disposable period Panty, यानी कि जैसे हम पैड यूज़ करते हैं, एक बार यूज़ किया उसके बाद में उसे हमने फेंक दिया, तो इस तरीके की period Panty अवेलेबल हैं। पहले मैंने वो चेक करी। सबसे पहले मेरे पास विस्पर की ही, विस्पर एक नोन ब्रांड है पैड्स वगैरह के लिए भी, तो मैंने विस्पर की देखी जिसमें से कि ये वन फोर्टी नाइन रुपीज़ की मुझे दिखा रहा था और सेवेंटी फोर रुपीज़ पर काउंट, यानी कि एक पैक में दो period Panty ये होती सिर्फ, और सेवेंटी फोर रुपीज़ का एक पैंटी पड़ रहा था। तो ये काफ़ी कॉस्टली अगर देखा जाए कि अगर हर बार आप यूज़ करो हर महीने, और ऐसा तो है नहीं कि एक period Panty आप चौबीस घंटे पहने रहोगे, आपको एक दिन में दो से तीन पैंटी लग सकती हैं। तो उस हिसाब से मुझे काफ़ी कॉस्टली ऑप्शन लगा और ऊपर से ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी नहीं है। एक और ऑप्शन दिखा मुझे आई एक्टिव period Panty का, ये दस का पैक आ रहा था दो सौ पंद्रह रुपये का और एक जो पैंटी है इसमें वो इक्कीस रुपये की पड़ रही थी। अगेन ये भी एक कॉस्टली ऑप्शन हो सकता है, लेकिन ये period Panty मुझे उस हिसाब से ज़्यादा सही लगी कि बाई चांस आपको बहुत ज़्यादा फ्लो हो रहा है तो ऐसे में आप यूज़ कर सकते हो, नाइट टाइम पे यूज़ कर सकते हो, कहीं ट्रैवल आप कर रहे हो उस टाइम पे यूज़ कर सकते हो। और जिन लड़कियों की अभी अभी डिलीवरी हुई है तो डिलीवरी के बाद में बहुत ज़्यादा एकदम से ब्लीडिंग होती है, तो ऐसे टाइम पे ये period Panty यूज़ करना आई थिंक सही ऑप्शन हो सकता है। लेकिन हर महीने और पूरा जो पीरियड का साइकिल है आपका उस टाइम पे आप यूज़ करोगे तो आई थिंक ये काफ़ी कॉस्टली ऑप्शन हो सकता है और एनवायरनमेंट के लिए भी ठीक नहीं है इस तरीके के डिस्पोजेबल पैंटीज़ आप रेगुलरली यूज़ करो तो। तो मुझे ये चीज़ सही नहीं लगी और इसीलिए मैंने इसको ऑर्डर नहीं किया। एक और ब्रांड था पी सेफ, ये भी अगेन मुझे काफ़ी कॉस्टली लगी। इसमें अलग अलग साइजेस थे, आ, लेकिन अगर जैसे देखो फोर का यूनिट का सेट है वन फोर्टी थ्री का, यानी कि पर पैंटी काउंट थर्टी फाइव पड़ेगा।
नेक्स्ट मेरे सामने आए रीयूजेबल पैंटीज़। ये वाला ऑप्शन मुझे काफ़ी सही लगा, मतलब नॉर्मल जैसे हम पैंटीज़ पहनते हैं ये वैसी होने वाली हैं, लेकिन इसमें एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी होगी हमारे पीरियड ब्लड को और इसे आप रीयूज़ कर सकते हो, मतलब धो लो, सुखा लो, दोबारा से यूज़ कर लो। ये वाला ऑप्शन मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मैंने कहा एक बार मंगा के ट्राई करके देखती हूँ, अगर अच्छा लगा तो उसको मैं और भी मंगा लूँगी। जैसे कि अगर आपके पास चार पाँच हों तो आप लाइक एक को अगर धो के सुखाया है, जब तक वो सूखेगी तब तक दूसरी तीसरी आप यूज़ कर सकते हो। तो ऐसे में मुझे ये बेटर ऑप्शन लगा और इसमें मेरे पास भी अगेन काफ़ी सारे ऑप्शन आए। इसमें मुझे ब्रांड दिखा हेल्थ फैब के नाम से। आ, इसमें कलर भी आपको अलग अलग मिल जाते हैं और जैसे इसमें मेंशन है five times more absorbent than regular sanitary pad, leak proof, stain free and medium to heavy flow days, odour free, doesn't cause rashes, easy to wash, reusable up to two years. मतलब दो साल तक आप एक Panty चला सकते हो इनके अकॉर्डिंग। बाकी तो अपने यूज़ के ऊपर होता है कि जैसे आपने मल्टीपल ले ली हैं, कम यूज़ हुआ है तो ज़्यादा भी चल जाए, या ज़्यादा यूज़ कर रहे हो तो हो सकता है इससे कम भी चले। तो कंपनी के हिसाब से दो ईयर तक आप इसे चला सकते हो। नेक्स्ट मुझे ये ब्रांड दिखा लावोज। इसमें कलर ऑप्शन भी थे काफ़ी सारे और एक Panty का कॉस्ट 370 के आसपास था, कोई 379 है, कोई 369 है, 370 है, इस हिसाब से थे। नेक्स्ट ब्रांड मुझे दिखा एन वाई के डी और ये मुझे थोड़ा ठीक लगा, जैसे इन्होंने दिखाया कि ब्रीदेबल है, एंटीबैक्टीरियल है, ऑर्डर रेजिस्टेंट है, सॉफ्ट कॉटन मैश, इस तरीके का ये सब जो दिख रहा था आ, मुझे इम्प्रेस किया इसने। थ्री नाइन्टी एट रुपीज़ की ये थी और वैसे मैं एल साइज़ लेती हूँ पैंटीज़ में जो कि मुझे फिट बैठता है, लेकिन आ, मेरे प्रीवियस ऑर्डर्स के अकॉर्डिंग इसने मुझे सजेस्ट किया अमेज़ॉन ने कि एक्सेल साइज़ मुझे फिट रहेगा, तो मैं अमेज़ॉन के ऊपर ही गई, क्योंकि कितनी बार ऐसा होता है ना कि आप जो साइज़ पहनते हो अलग-अलग ब्रांड का वो साइज़ थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है, एक साइज़ अबव एक साइज़ नीचे। तो इसने मुझे कहा कि एक्सेल मेरे हिसाब से मुझे फिट रहेगा, तो इसलिए मैंने एक्सेल मंगाया। और जब ये Panty मुझे रिसीव हुई, हेयर इट इज़, मैंने इसे वैसे दो तीन बार पहन लिया है, इसे वॉश भी कर लिया है, सो मैं Honest Review दूंगी इसको यूज़ करने के बाद मेरा। तो ये कुछ इतना बड़ा सा मुझे रिसीव हुआ एंड आई वॉज लाइक कि ये क्या है, मतलब ये इतनी बड़ी सी Panty और ये कहीं ढीली ना रहे, मुझे बड़ी ना रहे, पर ये देखने में इतना बड़ा लगता है। पर जब मैंने इसे वेयर किया तो ये बहुत ही कंफर्टेबल था, इसका कपड़ा बहुत ही सॉफ्ट है और मतलब मुझे ठीक लगा। मतलब दिखने में ये इतना बड़ा लगता है पर पहनने के बाद एकदम कवर कर रहा था पूरा बटक्स का एरिया भी और पूरा अच्छे तरीके से कंफर्टेबली फिट हो रहा था। और इसमें यहाँ पे मेंशन भी है कि इसमें 95% बैम्बू यूज़ किया गया है। अब बात करते हैं कि ये पीरियड्स में कैसे वर्क करने वाली है एंड मेरा क्या एक्सपीरियंस था इसके साथ में।
तो देखो, वैसे मैं नॉर्मल डेज़ में पीरियड्स के टाइम पे टैम्पोन्स यूज़ करती हूँ और टैम्पोन्स के साथ अभी मैं बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हूँ। हालांकि मैं चाहती हूँ कि मैं टैम्पोन से थोड़ा सा अपग्रेड करके मेंस्ट्रुअल कप यूज़ करना भी शुरू करूँ। मैंने एक दो बार ट्राई भी किया था, लेकिन थोड़ा सा मैं उसके साथ अभी तक कंफर्टेबल नहीं हो पाई हूँ। पता नहीं, मतलब अनईजी मुझे फील होता है जब उसे रिमूव करना होता है, लगाना होता है। तो टैम्पोन्स के साथ अभी मैं बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हूँ और बहुत अच्छे से मतलब वर्क कर रहा है वो मेरे लिए। लेकिन कभी-कभी क्या प्रॉब्लम होती है कि टैम्पोन्स कब भर गया आपको पता नहीं चलेगा। वैसे ये वाली चीज़ मेंस्ट्रुअल कप के साथ भी होती है कि मेंस्ट्रुअल कप कब भर जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा। लेकिन उसके साथ क्या है ना कि आप हर दो तीन घंटे में चेक कर लो, दो तीन घंटे में आपने निकाला, चेक किया, जितो जितना वो भर गया है उसे रिमूव किया, फिर से इंसर्ट कर लिया, तो इतना कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन टैम्पोन्स के साथ क्या है ना कि आप वो बीच में चेक नहीं कर सकते। अगर आपने रिमूव किया तो फिर आपको वो थ्रो करना पड़ेगा, नया यूज़ करना पड़ेगा। तो इसीलिए टैम्पोन्स के साथ में जब मुझे ज़्यादा लंबे टाइम तक वो रखना होता है, जैसे मैं ट्रैवल कर रही हूँ, बाहर जा रही हूँ, तो ऐसे में उसके साथ मैं पैड भी यूज़ करती हूँ। या ओवरनाइट में जैसे रात को मैंने लगाया है, अब हैवी फ्लो का डे है तो ऑब्वियसली वो भरेगा ही भरेगा, और मैं रात को इतना कॉन्शियस होके नहीं सो सकती ना कि बीच में उठ के मुझे टैम्पोन चेंज करना है, या मैं अगर सोती रह गई तो फिर वो सारा कपड़े मेरे ख़राब हो जाएंगे, बेडशीट ख़राब हो जाएगी। तो ऐसे में मैं क्या करती हूँ, टैम्पोन्स के साथ साथ मैं पैड भी यूज़ करती हूँ। तो अब इस तरीके की Panty मेरे किस काम आएगी, मैंने सोचा कि जब मैंने टैम्पोन लगाया हुआ है तो साथ में मैंने इस तरीके की अगर Panty पहन ली तो अगर मेरा टैम्पोन जो है वो लीक करेगा, मतलब अगर वो भर गया, बाहर उसमें ब्लीडिंग होगा अगर मुझे, तो वो इस पे जाएगा, मेरे कपड़े ख़राब नहीं होंगे। तो उस वे में मैंने इसे यूज़ करने का ट्राई किया। दूसरा क्या होता है ना कि पीरियड्स की डेट अगर आपकी आने वाली है, फॉर एग्जांपल कल आने वाली है, परसों आने वाली है, तो आपको उसका एग्जैक्ट टाइम तो नहीं पता, इवन डेट भी एक दो दिन ऊपर नीचे होती रहती हैं, और अगर सेम डेट पे भी आएगा तो कौन से टाइम पे आएगा, सुबह आएगा, दोपहर में आएगा, शाम को आएगा, रात को आएगा, आपको नहीं पता। और ऐसे में अगर आप श्योर नहीं हो तो हम लड़कियां क्या करते हैं कि हम पैड यूज़ ही करते हैं कि चाहे वो अगर नहीं भरा तो फिर उसे फेंक दिया। तो ऐसे में पैड वेस्ट होता है, मनी हमारी वेस्ट होती है और एनवायरनमेंट के लिए भी सही नहीं है इतना ज़्यादा हम फालतू में अगर पैड यूज़ कर रहे हैं तो। तो ऐसे केस में ये Panty काफ़ी काम आएगी कि पीरियड्स के एक दो दिन पहले से ही आप इस तरीके की Panty पहनना शुरू करो। अगर पीरियड्स आ गए और ऐसे में आप तुरंत एकदम से वॉशरूम नहीं भी जा पा रहे हो तो आप इससे सेफ हो। सेम ऐसे ही जब आपके पीरियड्स ख़त्म हो जाते हैं तो हो सकता है एक दो दिन आपको स्पॉटिंग हो। मेरे साथ ऐसा होता है, मुझे नहीं पता आप लोगों में से किसके साथ ऐसा होता है। तो ऐसे में भी ये Panty काफ़ी काम आती है, क्योंकि ऐसे में फिर हमें पैड लगाना पड़ता है। कभी उस पर स्पॉटिंग होती है, कभी नहीं होती है, लेकिन एक दो दिन तक पैड लगाए रखते हैं, अनकंफर्टेबल वो होता है और पैड की अगेन वेस्टेज होती है जो कि एनवायरनमेंट के लिए ठीक नहीं है एंड हमारी पॉकेट के लिए भी ठीक नहीं है। तो ऐसे में भी ये Panty काफ़ी काम आई मुझे।
तो इन तीन तरीके से मैंने इसे यूज़ किया। अब अगर बात करें पीरियड से पहले और पीरियड के बाद वाले टाइम की, तो ऐसे में ये मुझे काफ़ी कंफर्टेबल लगी और काफ़ी एक मुझे सिक्योर फील हुआ कि अगर थोड़ी बहुत अगर ब्लीडिंग हो रही है, थोड़ी बहुत स्पॉटिंग हो रही है, तो मैं बिल्कुल सेफ़ हूँ। और फिर मुझे इसे रिमूव करके वॉश कर लेना है जब भी मुझे ऐसा लगे कि इसमें से थोड़ा स्मेल आने लगी है, क्योंकि इसमें से स्मेल आती है, वो मैं अभी आगे आपको बताऊँगी। तो जब भी मुझे ऐसा फील हो कि इसमें से स्मेल आ रही है या मुझे अनकंफर्टेबल हो रहा है, तो इसे रिमूव करके आप दूसरी पहन लो। तो, तो आप बात करते हैं कि अगर आपने इसे प्रॉपर पीरियड्स में पहना, मतलब कि आप पैड भी नहीं पहन रहे हो, टैम्पोन्स भी नहीं पहन रहे हो, मेंस्ट्रुअल कप भी नहीं पहन रहे हो, सिर्फ और सिर्फ ये Panty पहनना चाहते हो, तो ऐसे में क्या करें। देखो, सबसे पहली बार तो उसको धो के पहनिएगा, क्योंकि जब मैंने ट्राई करने के लिए फर्स्ट टाइम पहनी थी, मैंने इसे वॉश नहीं किया था और ये काफ़ी अनकंफर्टेबल फील हो रही थी। इसका कपड़ा थोड़ा सा खड़ा खड़ा सा था जो कि अनकंफर्टेबल हो रहा था। फिर मैंने इसे वॉश किया और वॉश करने के बाद पहना, तब इसका कपड़ा काफ़ी सॉफ्ट हो गया। इस समय इसका कपड़ा बहुत ही सॉफ्ट है, तो बिल्कुल भी अनकंफर्टेबल नहीं लगता। तो फर्स्ट टाइम आप इसे वॉश करके पहनिए। दूसरा, इसमें ना एक ये लाइनिंग दी गई है, मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ स्क्रीन पे, आगे से भी और आपके बम्स की तरफ भी, तो दोनों ही तरफ से आपको काफ़ी ज़्यादा सिक्योर ये फील कराएगा, मतलब इतनी ज़्यादा इसमें सेफ्टी है। हाथ से छूने पे पता चल जाता है कि कहाँ कहाँ पे सिर्फ Panty का कपड़ा है और कहाँ पे ये अंदर एक लाइनिंग है जो कि आपके पैड जैसा काम करेगी, एब्जॉर्ब कर लेगी आपके पीरियड के ब्लड को। तो मैंने इसे हल्की ब्लीडिंग के टाइम पे पहना, स्पॉटिंग के दिनों में पहना और इसने अच्छे से एब्जॉर्ब किया। बाहर वाले कपड़ों पे बिल्कुल भी स्पॉटिंग नहीं आई, लेकिन थोड़े टाइम बाद मुझे इसमें से स्मेल आने लगी। मतलब ऐसे नहीं आई बैठे बैठे, जैसे फॉर एग्जांपल आप यूरिन पास करने गए तो ऐसे में जब आप इस Panty को रिमूव करोगे तो एक एक स्मेल आपकी नाक पे चढ़ेगी जो कि ऑब्वियसली ब्लड में से आती है, पीरियड ब्लड में से आती है। आजकल के ज़माने के जो पैड्स हैं उसमें से नहीं आती है, लेकिन मैं बहुत टाइम से पीरियड फेस कर रही हूँ और शुरुआत के टाइम में ऐसे पैड्स आते थे कि जिसमें पैड में से भी स्मेल आती थी, इसीलिए जल्दी जल्दी से वो बदलने पड़ते थे। लाइक दो तीन घंटे से ऊपर आप पैड वैसे ही नहीं यूज़ कर सकते क्योंकि स्मेल इतनी गंदी उसमें से आना शुरू हो जाती थी, तो वो चेंज करने ही पड़ते थे। लेकिन अब ये टेक्नोलॉजी आ गई है कि पतले पतले एक तो पैड्स आते हैं जो कि काफ़ी कंफर्टेबल होते हैं, ऊपर से उसमें कुछ ऐसे कुछ डाला जाता है, केमिकल है क्या है मुझे नहीं पता, लेकिन एड्स वगैरह में भी आपने देखा होगा, पैकेट पे भी आपने देखा होगा कि ये अच्छी खुशबू देगा या फिर इसमें से स्मेल नहीं आएगी, ऑर्डर फ्री है, जो कि इसके पैक पे भी लिखा हुआ था, लेकिन ऐसा नहीं है, इसमें से स्मेल आती है। अगर वो स्मेल आप बर्दाश्त कर सकते हो तो इसे आप डेफिनेटली यूज़ कर सकते हो रेगुलर बेस पे अपने पीरियड्स में भी। और अगर आपसे स्मेल ज़्यादा बर्दाश्त नहीं हो पाती तो फिर मैं बोलूँगी ऐसी period panties आप बहुत सारी खरीदो, जैसे कि तीन चार घंटे हो गए उसके बाद अगर आपसे स्मेल बर्दाश्त नहीं हो रही तब आपने तुरंत चेंज कर लिया, और ज़्यादा स्मेल आने लगी तो ये भी एक इंडिकेशन होता है कि अब ये period Panty ज़्यादा भर गई है, इसे वैसे ही चेंज कर लो। तो ये मेरा एक्सपीरियंस था इसके साथ में। इसके अलावा अगर आपको और ज़्यादा हैवी फ्लो वाला डे है कि जब आपको बहुत जल्दी जल्दी पैड चेंज करने पड़ते हैं अगर, तो ऐसे में आप इसके साथ में पैड भी यूज़ कर सकते हो। कितनी बार ऐसा होता है कि हैवी फ्लो के डेज़ में कितना भी आपने बड़े साइज़ का पैड यूज़ कर लिया, एक्सेल यूज़ कर लिया, डबल एक्सेल यूज़ कर लिया, वो भी कितनी बार लीक हो जाता है, स्पेशली रात में, कि रात को अगेन अगर आप बीच में उठ के चेंज नहीं कर रहे हो, पूरी रात आपने अगर नींद ली नौ दस घंटे की, जैसे थोड़ा ज़्यादा सो गए, ज़्यादा नींद ले ली, तो ऐसे में डेफिनेटली आपका पैड जो है वो लीक कर जाता है, बाहर आपके कपड़े गंदे हो जाते हैं, Panty गंदी हो जाती है। तो ऐसे में इस Panty के ऊपर आप पैड यूज़ कर सकते हो कि अगर इसमें से लीक हुआ तो वो इस Panty में ही एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो उस हिसाब से ये Panty काफ़ी काम की है। तो मेरे लिए तो मैं इसको टेन आउट ऑफ टेन देना चाहती हूँ, क्योंकि मैं जैसे यूज़ करती हूँ कि टैम्पोन्स के साथ में इसे यूज़ करना है या स्पॉटिंग के डेज़ में यूज़ करना है, पीरियड से पहले या बाद के दिनों में एज अ सिक्योरिटी यूज़ करना है, तो मेरे लिए इसने बहुत अच्छे से काम किया। ये पर्टिकुलर ब्रांड मुझे काफ़ी अच्छा लगा, बहुत सॉफ्ट है पहनने में। और अगर मैं दूसरा कोई ब्रांड ट्राई करूँगी तो मैं फ्यूचर में बता दूँगी आपको, वो भी रिकमेंड कर दूँगी। ब्लैक कलर मैंने इसलिए लिया था कि ब्लैक कलर सबसे ज़्यादा सेफ़ है, और अगर हमने कोई हल्का कलर लिया, जैसे फॉर एग्जांपल उसमें पर्पल वगैरह भी थे, पर्पल पिंक भी थे, तो उस पर अगर स्पॉटिंग के मार्क लगे रह जाएंगे और वो अगर नहीं छूटे तो ये मुझे डाउट था थोड़ा सा। तो रेड एंड ब्लैक तो I think बहुत ही सेफ़ ऑप्शन है, ब्लैक अगेन बहुत ही सेफ़ ऑप्शन है। तो मैं नेक्स्ट Panty भी सोच रही हूँ ब्लैक में ही लूँ या रेड में भी ले सकती हूँ। सो मैं डेफिनेटली इस तरीके की तीन चार पैंटीज़ अपने पास ख़रीद के रखना चाहती हूँ। इस पर्टिकुलर Panty को मैंने तीन चार बार ट्राई करके इस तरीके से अलग अलग देख लिया है, मेरे लिए काफ़ी अच्छा वर्क किया है और मैंने आपको भी सजेशन दे दिया है आपके लिए भी। सो, आप इस तरीके से अपने लिए सोच सकते हो कि आपको ख़रीदना है या नहीं। पर्टिकुलर इस वाली Panty को अगर आपको सेम ख़रीदना है तो मेरे अमेज़ॉन के लिंक पे जाके आप ख़रीद सकते हो। हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अपना Amazon Store का लिंक प्रोवाइड करती हूँ, वहाँ पे मैं इसका लिंक ऐड कर दूँगी, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हो। सो, ये था मेरा रिव्यू period panties के बारे में। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी यूज़फुल लगी हो तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हो। कोई और वीडियो का सजेशन हो या और कोई क्वेरी हो आपकी, वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और मेरे चैनल पे सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब वाला बटन दबाइएगा और बेल का बटन दबाएंगे तो मेरे वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाया करेंगे। अभी मैं चलती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।